हाई फ्रेंड्स मैं प्रियंका आप सभी खास्वागत करती हूं मेरे चैनल स्वाधिष्ट रेसिपी में फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बिल ऐकॉन प्रेस कर दे मेरे सभी नए वीडियोज को देखने के लिए फ्रेंड्स आज में आप लोगे साथ तील के और गुड की गजग की रेसिपी सेर करने वारी हूं जिसे मैंने बहुत ही असान तरीके से बनाया है और ये मुझ में बिलकुल घूल जाने वाला है बहुत ही तेस्टी गजग बन कर त्यार हुआ है तो वीडियो को एन तक जरूर देखिएगा वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, कमेंट करना नहीं भूलिएगा आए इसकी रेसिपी स्टार्ट करते है गजग बनाने के लिए हमें लेना है सफेद तील तो मैं यहाँ पे ली हूँ 300 गराम सफेद तील जिसको मैंने धो लिया है और इसको अच्छे से धूप में सुखा लेना है अब हमें तील को रोष्ट करना है धूप में अच्छे से तील को सुखाने के बाद तील को low medium flame पे बहुत ही अच्छे से roast करना है जब तक इसमें चटकरियें की आवाज ना आने लगे तो कढ़ाई गरम हो गया है और ध्यान रहे कि जब भी तील को भूने तो उसमें मोटे तले के कढ़ाई का यूज करें ताकि तील हमारा जले नहीं और equally अच्छे से भून जाए तो फ्रेंड्स तील भून गया है आप देख सकते हैं कि बहुत अच्छे से तील भूना है बिल्कुल क्रिस्प हो गया है और अब मैं गयस का flame आफ कर दूंगी और तील को दूसरे प्लेट में निकाल कर रख लेंगे मैंने तील को निकाल लिया है एक प्लेट में अब हमने जितना तील लिया था उतना ही हमें गूड लेना है तो मैं यहाँ पे एक बाउल तील ले थी हैंनी 300 ग्राम तो मैं यहाँ पे 300 ग्राम ही गूड ले रही हूँ और इसके साथ हम डालेंगे half cup पानी और उसके बाद यह गुड का सीरप बिल्कुल पॉफेक्ट बनाना है तो मैं यहाँ पे 5 मिनट तक लो मेडियम फ्लेम पे गुड के सीरप को पका ली हूँ और एक बाउल में पानी लेकर थोड़ा सा सीरप को डालेंगे और यह देखिए यह जो सीरप है न विल्कुल क्रिश्टल फॉर्म में चाहिए यह थोड़ा सा फैल रहा है और उसके बाद यह ठड़ा होगा ना यह टक टक बज़ेगा पानी में बाउल में तो और यह तूटते भी लगेगा इसका मतलब है कि यह सीरप बनकर हमारा स्यार हो गया है यह देखिए तूट रहा है अब हम गैस का फ्लिम आफ कर दें सीरप जो है वह जले नहीं और साथ में थोड़ा सा इसको और रिश फ्लेवर देने के लिए मैं इसमें डाल दे रही हूं हाफ कप रोस्टेट पीनट यानि मूंफली अब गैस का फ्लेम आफ करेंगे एक मिनट के लिए इन सबको अच्छे से श्टर करेंगे और फिर जब त उसे मिक्स हो जाया तो फलेम को आफ कर देंगे तील और पीनट गोड के साथ अच्छे से मिक्स हो गया है आप एक प्लेट के उपर घही लगा देंगे उसके पीछे वाले पार्ट पर इस भीष को फैला देंगे और पापड की तरह हम बना कर त्यार कर लेंगे प्लेट पर इस मिक्षर को फैलाने का प्रोसेस बहुत ही फास्ट करना है और जब यह फैल जाएगा तब हम इसे रेच्ट देना है जब तक यह बहुत अच्छे से ठंडा हो जाए अब यह जो पापड़ी है पिल्कुल ठंडी हो गई है तो अब हम इसे निकाल लेंगे और इसे तोड़ लेंगे छोटे छोटे पीसेज में तील और गुड की पापड़ी को मैंने निकाल कर तोड़ लिया है अब इसे ग्राइंडर जार में डालेंगे और इसे पिल्कुल बारिक ग्राइंड करेंगे इसका एक फाइन पाउडर बनाकर हम त्यार कर लेंगे तो फ्रेंट्स आप देख सकते हैं कि इसका बहुत ही फाइन पाउडर बनकर त्यार है यह देखिए अब हम इसे एक प्लेट में ट्रांसफर कर लेंगे और बच्चे हुए पापड़ी को भी ग्राइंड करकर उसका भी पाउडर बनाकर त्यार कर लेंगे अब हमें इसे जमाना है तो इसके लिए मैंने एक केक टीन दिया है जिसको मैंने घी से ग्रिस कर दिया है और एक प्लेन रैपर को मैंने उसमें डाल दिया है ताकि गजक हमारा जो असानी से निकल जाए आपके पस कोई भी प्लेट हो या फिर कोई भी ट्रे हो बर्फी मेकि रही हुआ हैं और चारों तरफ हम इसे अच्छे से इस प्रेट कर लेंगे इस केक टीन में पाउडर को डालते जाना है और इस्पून की हेल्प से या फिर किसी फी ग्लास के पीछे वाले साइट से इसे दबाते हुए हमें जमाना है तो बिलकुल द्यान से इस प्रोसेस को अच्छी बने और इसी तरह से हमें इसको डाल करं जितना भी आप तील वारा इस संहिने जमा सकते हां कोई आपड़ों बेटेब केक्टें में जमा मिल्कुल जिकना हो गया और आप यहां पे काजिब में पिस्ता को चॉप कर कर ले लिया हूँ और इसको उपर से इससे गार्णिस कर दे रही हूँ साथ में थोड़ा सा भूना हुआ सफेज ती लेंगे इसको भी उपर से डाल देंगे अब एक बाउल लेंगे बाउल के पीछे वाले साइड से प्रेस करते हुए इसको दबा देंगे अब इसे सेट होने के लिए हमें फ्रीज में रख देना है एक घंटे के लिए ताकि यह अच्छे सेट हो जाए उसके बाद ही हम इसे कट करेंगे एक घंटे के बाद आप देखेंगे कि ये बहुत ये अच्छे से सेट हो गया है ये टाइट हो गया है अब हम इस रैपर के साथ में इसे निकाल लेंगे बाहर और फिर इसे पीसेज में कट करेंगे मैं एक चॉपिंग बोट पर इसे निकाल ली हूँ और इसे आप मन चाहे साइज में कट कर सकते हैं लंबे हो या फिसकौयर सेट में हो इसको काटते से में थोड़ा सा केरफुल रहना है ताकि ये कहीं से भी टूटे नहीं और इसको पीसेज में चॉप करने के बाद आप इसे किसी भी टबे में इस्टोर करकर रख सकते हैं 15-20 दिनों तक खा सकते हैं ये बहुत ही हिल्दी होता है तो फ्रेंट्स उमीद करती हूँ कि तील के गजग की रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी तो प्लिए इसे लाइक शेयर कमेंट करना नहीं भूलें चैनल पर नहीं ह प्लिए